हेलो दोस्तों इस our channel मैं हूँ मोहन।
हेलो दोस्तों इस Moon Jun vlog welcome to our मैं हूँ जून आप लोगों को हमारे moon vlog में welcome welcome to our
लोगों को हमारे moon jun vlog में welcome welcome to our channel. मतलब हमारा जो पीठा है ना, पीठा जो हम ईद में हम खाते हैं ना, वो भी बन चुका है और हमारा आ, हम जो ईद में गिफ्ट देते देते हैं ना हम, वो भी आज मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। तो मैं अभी स्कूल से आ गई हूँ और स्कूल से आके मैंने फ्रेश हो गई और मैंने खाना भी खा लिया। तो अभी मैंने सोचा कि थोड़ा सा वीडियो कर लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर सारे कपड़े ईदी के लिए है। यहाँ पर कितने सारे कपड़े हैं और ये सब हम आ, मतलब गिफ्ट में देंगे। ये तो गिफ्ट होता है ना ईदी का मतलब तो गिफ्ट ही है। तो यहाँ पर लड़की के लिए लड़कियों के लिए और महिलाओं के लिए पुरुष के लिए सभी के लिए यहाँ पर कपड़े हैं। मतलब हमारे यहाँ पर जितने भी कपड़े हैं ना वो हमारे परिवार में जो लोग हैं ना वही है उनके लिए ही है। मतलब हमारे परिवार की मतलब। और यहाँ पर है दादाजी के लिए। और फिर यहाँ पर हमारी जो एक बहन आती है ना हमारी वीडियो में, उन, उसके भाई के लिए है ये गिफ्ट में शेरवानी। और ये हमारे घर में जो मिस्त्री लोग होते हैं ना ऊपर जो घर बना रहे हैं ना, उनके लिए है ये। और ये बड़े लेडीज़ के लिए है, यानी कि महिलाओं के लिए है। और यहाँ पर और ये फिर दादाजी के लिए और एक कपड़े हैं यहाँ पर। और ये सारे ईद के गिफ्ट है, जैसे कि मैंने आप लोगों तो को तो बता ही, बताया ही था ना। तो ये और एक लड़के के लिए जिसका नाम है योहान। योहान है ना? हाँ योहान है ये। लेडीज़ को पायलट यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये बहुत क्यूट क्यूट सा मतलब कपड़ा है ना। बहुत अच्छा लगता है इसको देख के। और यहाँ पर मादिया है जो यहाँ पर जून के साथ खेल रही थी और इसने फिर से कपड़ा गंदा कर दिया और इसको जून कपड़े पहनाने के लिए लेके जा रही है। तो यहाँ पर है ये कुछ कपड़े। यहाँ पर मैंने जो दिखाए थे ना, उनको फिर से मैंने यहाँ पर पैक कर लिया था कुछ कपड़े। और यहाँ पर अभी हम इनको ना देने जाएँगे। आ, हम जा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर माही और मम्मी जा रही थी ईदी देने के लिए और वो जा रही थी हमारे दादाजी के घर। हमारे दो दादाजी हैं तो उनमें से एक छोटे और एक बड़े हैं। तो मम्मी जा रही है छोटे दादाजी को कपड़े देने के लिए मतलब ईदी देने के लिए। और यहाँ पर महादिया भी जा रही थी। महादिया ऐसे चल सकती है, सीढ़ियों से उतर भी सकती है और उठ भी सकती है। और वो मम्मी को ऐसे हाथ से बुला रही थी कि आ जाओ आ जाओ, चलो चलते दादाजी के घर।
अभी हम जा रहे हैं हमारे बहन को देने के लिए ये ईदी देने के लिए जा रहे हैं हमारी बहन और जीजू को ये ईदी देने के लिए जा रहे हैं। यहाँ पर और दो और तीन बैग है यहाँ पर और दो साथ में तीन हो गए। ये सभी हम ईदी देंगे मतलब ईदी ईदी का मतलब होता है ईद का गिफ्ट। तो इन्हें मम्मी और जून लेके जाएँगे। मैं भी साथ में चलती हूँ।
आज है ट्वेंटी नाइन्थ रमज़ान रोज़ा। तो इसलिए हम यहाँ पर अभी काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर जून साफ़ कर रही थी। ये हमारा जहाँ पर हम मतलब मेकअप वेकअप करते हैं ना, वो है यहाँ पर। मतलब ड्रेसिंग आईना तो यहाँ पर मैं साफ़ कर रही थी मम्मी का और पापा का जो बेड है ना वो, और महदिया भी यहाँ पर घूम रही थी। महदिया को तो टकला बना दिया मम्मी ने। तो यहाँ पर हम बाकी चीज़ें भी सा, सामान जो बाकी सामान है ना वो साफ़ कर रहे हैं अभी। इनको साफ़ करके ठीक से रख रहे हैं क्योंकि ये बहुत उलझा हुआ था।
तो अभी हम जा रहे हैं दादाजी को और दादी को दादी माँ को ईदी देने के लिए। और तू ये क्यों पहन के रखी है? के कैसा मुँह से ऐसे चल चलते हैं हम ईदी देने के लिए। और हम ना रास्ते में ना मेहंदी भी खरीदेंगे और मेहंदी हमें हमें हमारी काकी लगा देगी।
तो हम यहाँ पर अभी निकल रहे थे और हम ऐसे बोल रहे थे कि इसमें ये ये वाली का बड़ी काकी लगा देगी और उस साथ में छोटी काकी लगा देगी, ऐसे चॉइस करके करके ना जा रहे थे हम अभी। अभी पहले हम जाएँगे तो रास्ते में एक दुकान है, दुकान ये रहा, हमने दुकान से दो मेहंदी भी खरीद लिया। तो अभी हम जा रहे हैं, कहाँ पर जा रहे हैं आप लोग को तो पता ही है, हम जा रहे हैं दादाजी के घर, मैं बाद में कहूँगी।
तो, तो हम मेहंदी लगा के आ गए। यहाँ पर है हमारा हमारी मेहंदी। मैं आप लोगों को मेहंदी दिखाती हूँ। और ये मेरी चूड़ियाँ जो नानी ने मुझे दी है। और नानी के घर से ईदी भी आया है हमारे घर। ये रहा।
मेहंदी जो मैं दिखा रही थी वो तो अच्छे से दिख नहीं रहा था मोबाइल में, दूर से दिखा रही थी अच्छा ना इसलिए। और यहाँ पर आप लोग देख लो अच्छे से मेहंदी को। तो यहाँ पर ये, ये मेरा दाया हाथ है और यहाँ पर कितने अच्छे से मेहंदी लगा दिया बड़े बड़े काके और छोटे काके ने। और यहाँ पर मैंने खुद ने लगाया है मेहंदी जो है ना वो। और यहाँ पर जून का मेहंदी जून को लगा दिया है छोटे काकी ने और उसने बहुत सारा मेहंदी लगा लिया था, बहुत बड़ा था ये, तो इसके लिए टाइम हमें बचा ही नहीं। तो यहाँ पर है कपड़ा आ, मतलब ईदी जो नानी ने दिया था। तो ये बहुत ब्यूटीफुल कपड़ा है जो नानी ने दिया है। तो मैंने पहले सोचा था कि ये स्कर्ट कुर्ती है, स्कर्ट कुर्ती है और फिर मैंने जो देखा वो था मतलब फ्रॉक था और ऊपर से ये टॉप था, टॉप के जैसा ही। और यहाँ पर हम आ, हमने ईदी लेके फिर आ, ये पीठे कपड़े और नानी की दवाइयाँ भी देती है नानी को। ऐसे फिर मामा जो आए थे ना, मामा लेके जाएँगे। और यहाँ पर मैंने ये वाला आर्मी वाला बी टी एस आर्मी वाला ये जो मेहंदी होता है ना, वो लगाया था। और यहाँ पर मामा और जून बातें कर रही थी और वहाँ पर महादियाना खेल रही थी। और मैं थोड़ा सा वीडियो भी कर रही थी क्योंकि मामा भी जा रहे हैं ना। तो यहाँ पर मामा ने हमारी जो आंटी है ना उनके लिए भी ईदी लिया मतलब आ, नानी ने दे दिया ना। आ, आ, नानी ने हमारी मम्मी और आ, जो आंटी है ना उनके लिए भी भेजा है। तो यहाँ पर है हमारे कपड़े जो सारे मुकुल से लिया है हमने इस बार के सारे शॉपिंग्स हमने मुकुल से किया, किया है। और यहाँ पर पापा ने आज ना ये दो शेरवानी खरीदी है क्योंकि इस इतने दिन ना पापा ने लिया था और फिर मम्मी ने बोला कि चलिए आज चलते मतलब Town में चले थे पापा और मम्मी ये कपड़े लाने के लिए और कुछ और भी बहुत सारे कपड़े लाए थे। और ये शेरवानी है, दो शेरवानी लिया है पापा ने। तो एक रेड कलर का है और एक ब्लू कलर का है। हम आ, मैं और जून इसको देख रहे थे। तो सबसे अच्छा तो रेड वाला लग रहा था। आप लोग देख लो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है रेड वाला। आ, उसके साइड में जो डिज़ाइंस है ना वो भी अच्छा लग रहा था। तो शेरवानी आ, आ, सबसे अच्छे वाले मुझे ये हमें ये लगी थी ना तो मम्मी ने ये ले लिया था।
तो आज तो आ, क्या है ना आज तो 2022 का एकदम लास्ट का तरावी है तो हम तरावी पढ़ेंगे।
लास्ट
तो अभी ईशा का अजान दे दिया है। और दोस्तों आप लोगों को हमारा आज का वीडियो कैसा लगा?
आज का वीडियो कैसा लगा?
उम्मीद करते हैं बहुत अच्छा लगा होगा।
उम्मीद करते बहुत अच्छा लगा।
अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करना मत भूलिएगा।
लाइक।
मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय।
यहाँ पर मादिया सलाम दे रही थी और मम्मी ने उसको सलाम देने को बोला था लास्ट में जो हमने बाय बाय किया था ना तो इसलिए तीनों बहनें एक साथ सलाम दे रहे थे।
और यहाँ पर हम।
और यहाँ पर हम आ, खेल भी रहे थे ना।